Hello children, welcome back to our YouTube channel Sudhir tutorial. So हम पढ़ रहे थे you must know, मतलब जनरल नॉलेज पढ़ रहे थे हम, और इसमें हमने चैप्टर नंबर वन पढ़ा था आवर नेशनल फ्लैग। सो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप वो वीडियो देख लीजिए। एंड चैप्टर नंबर टू में हमारा टॉपिक क्या है, तो टॉपिक का नाम है Road Safety. बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, हमारे रियल लाइफ में भी इसकी बहुत ही इम्पॉर्टेंस है। सो, हमें क्या करना है, look at the picture giving the below, मतलब नीचे पिक्चर्स दिए हुए हैं उसको देखना है और हमें जो उस उसके आगे लिखे हुए हैं वर्ड्स उसको देख के बताना है कि वो चीज़ें सही हैं या गलत हैं। तो Road Safety की बात हो रही है, तो बात करें अगर Road Safety की, तो Road Safety जो होते हैं, कितनी रेड लाइटें कितनी होती हैं, तो लाइटें उसमें तीन होती हैं। सबसे पहले होता है हमारा रेड, फिर होता है हमारा येलो एंड फिर होता है हमारा ग्रीन। तो बात करें अगर रेड की, तो अगर आप सड़क पे जा रहे हो और रेड लाइट जलती है तो it means कि आपको अपनी गाड़ी को रोक लेना है। एंड जब येलो लाइट जलती है तो उसका मतलब होता है कि अब आप चलने के लिए तैयार रहिए, और ग्रीन लाइट मतलब होता है कि अब आप चलिए। सो ये होती हैं हमारी Road Safety के जो लाइट्स होते हैं उनके बारे में। अब हम एक एक पॉइंट्स पढ़ेंगे और देखेंगे कि उसमें क्या सही है और क्या गलत है, उसके अकॉर्डिंग हम उस पर टिक लगाएंगे। तो सबसे पहले है कि आप इस बच्चे को देख रहे हैं जो कि सड़क के बीचों बीच दौड़ रहा है, तो child running on the road, जो बच्चा है वो सड़क के सड़क पे दौड़ रहा है, तो ये तो बहुत ही गलत बात है ना। आप सड़क पे नहीं दौड़ सकते हो, आप छोटे हो या बड़े हो, आप सड़क पे नहीं दौड़ सकते हो, because वहाँ पे बहुत सारी गाड़ियाँ चलती हैं, आपको हार्म पहुँचा सकती हैं, आपकी जान भी जा सकती हैं। तो सड़क पे दौड़ना गलत है। सो हमारा पहला जो है वो गलत हो जाएगा। अब हम सेकंड पे आएंगे, तो चाइल्ड क्रॉसिंग द रोड, इस पिक्चर्स में देखिए आप, जो ये बच्चा है ये रोड को क्रॉस कर रहा है बिटवीन द स्टैंडिंग व्हीकल्स, मतलब जो देख रहे होंगे आप यहाँ पे और यहाँ पे जो गाड़ियाँ खड़ी हैं उनके बीच से बच्चा सड़क पार कर रहा है, तो ये भी बहुत ही गलत बात है, ये भी हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि बच्चा बीच से पार तो कर रहा है लेकिन अगर अचानक से ग्रीन लाइट जली और गाड़ियाँ अगर चल दी तो बच्चे को हार्म हो सकता है, उसका एक्सीडेंट हो सकता है, बहुत ही बुरी चोट भी लग सकती है। सो हमारा ये भी गलत हो जाएगा। अब हम आएंगे थर्ड पे, तो थर्ड के लिए आपको ये वाली पिक्चर्स दिख रही होगी जिसमें ये बच्ची साइकिल चला रही है। तो child riding a bicycle with hands free, cycle चलाना बुरी बात नहीं है, लेकिन आप एक सेकेंड, लेकिन अगर आप इस बच्चे को देखेंगे तो ये बच्चा क्या कर रहा है, अपने हाथों को छोड़ के साइकिल को चला रहा है, जिससे उसका बैलेंस बिगड़ सकता है और वो रोड पे गिर सकता है। और अगर वो रोड पे गिरा और पीछे से अगर गाड़ियाँ तेज़ चल के आई तो उसकी जान जा सकती है, उसका एक्सीडेंट हो सकता है, उसको कहीं भी बॉडी में बहुत बुरी चोट लग सकती है, उसकी हड्डियाँ टूट सकती हैं, कुछ भी हो सकता है। सो ये भी हमारा गलत हो जाएगा, सेकंड भी गलत और फर्स्ट भी गलत। तो हमें साइकिल कैसे चलानी चाहिए? तो हमें साइकिल अपने रूट में और साइकिल को पकड़ के चलाना चाहिए, ना कि उसे छोड़ के। हमें गाड़ियों के बीच से सड़क नहीं क्रॉस करनी है और हमें रोड पर नहीं दौड़ना है। मतलब आप सड़क अगर पार करते हो तो आप दौड़ के सड़क पार नहीं कर सकते हो। अब अगर फोर्थ देखें हम तो फोर्थ में आपको ये बच्ची दिख रही होगी, child playing on the road, मतलब ये बच्चा जो है वो सड़क पर खेल रहा है। सड़क खेलने के लिए नहीं होती है बच्चों, सड़क जो होती है वो कहीं भी आने जाने के लिए होती है, गाड़ियों के लिए होती है, लेकिन सड़क खेलने के लिए नहीं होती है। सो हमारा ये वाला फोर्थ नंबर भी हमारा गलत हो जाएगा। एंड फिफ्थ है हमारा child walking on the footpath, मतलब ये जो बच्ची है फिफ्थ नंबर पे आप देख रहे हो, ये जो बच्ची है वो फुटपाथ पे चल रही है, तो ये हमारा सही हो जाएगा क्योंकि हमें अगर हम पैदल चल रहे हैं, अगर हम पैदल यात्री हैं, पेडेस्ट्रियन हैं, तो हम फुटपाथ पे चलेंगे ना कि सड़क पे चलेंगे, क्योंकि सड़क हमारे लिए नहीं बनी होती है। वो जो गाड़ियाँ चलाते हैं, बाइक हो गया, कार हो गया, उनके लिए होती है, बस हो गया। पैदल यात्रियों के लिए सड़क के किनारे फुटपाथ बने होते हैं और हमें उसी पे चलना चाहिए। सो ये बच्ची फुटपाथ पे चल रही है, it means कि ये सही हो जाएगा। अब अगर हम सिक्स नंबर की बात करें तो उसके पहले मुझे आपको फिगर दिखाना होगा। ओके, सो अगर हम सिक्स नंबर की बात करें तो आप ये फिगर देखना, और child crossing the road at zebra crossing when pedestrian light is green. Pedestrian light मतलब क्या होता है? पैदल यात्रियों के लिए जो लाइट होती है वो ग्रीन है, मतलब चाइल्ड क्रॉसिंग, बच्चा तब सड़क पार कर रहा है जब पेडेस्ट्रियन लाइट क्या है, वो ग्रीन है, मतलब कि हमारा सिक्स वाला भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। सो, आप देख सकते हो रियल लाइफ में क्या लिखा है, तो follow safety rules on the road to prevent accidents and be safe, मतलब कि सेफ्टी रूल्स को फॉलो करिए और एक्सीडेंट से बचिए और सेफ रहिए। तो बच्चों आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और मिलते हैं चैप्टर नंबर थ्री में नेक्स्ट वीडियो में।